जो परिस्थितियाँ हैं बिहार में वो ये बता रही हैं कि आरजेडी, JDU, कांग्रेस और वाम दल मिलकर बिहार में नई सरकार का चेहरा होंगे, शक्ल होगी। आरसीपी सिंह जनता दल यूनाइटेड के नेताओं से बात करिए तो वो कहेंगे कि आरसीपी सिंह के जरिए भारतीय जनता पार्टी बिहार में ऑपरेशन महाराष्ट्र दोहराना चाहती थी और आरसीपी सिंह एकनाथ शिंदे के अवतार में यहां होते सामने। उससे पहले JDU ने पांसा पलट दिया। नीतीश कुमार खफा हैं भाजपा से। क्यों खफा थे नीतीश कुमार भाजपा से? और अगर नीतीश कुमार खफा थे तो भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने इस बात के प्रयास क्यों नहीं किए कि नीतीश कुमार की नाराजगी दूर हो सके? बिहार में JDU और भाजपा का गठबंधन टूट गया। नीतीश कुमार ने अलग रास्ता चुनने का फैसला कर लिया। पूरे देश में इस राजनीतिक घटनाक्रम की अनुगूंज सुनाई देगी आने वाले समय में। अब जो परिस्थितियाँ हैं बिहार में वो ये बता रही हैं कि आरजेडी, JDU, कांग्रेस और वाम दल मिलकर बिहार में नई सरकार का चेहरा होंगे, शक्ल होगी। लेकिन भाजपा यहां पर चूक गई लगती है। आरसीपी सिंह जनता दल यूनाइटेड के नेताओं से बात करिए तो वो कहेंगे कि आरसीपी सिंह के जरिए भारतीय जनता पार्टी बिहार में ऑपरेशन महाराष्ट्र दोहराना चाहती थी और आरसीपी सिंह एकनाथ शिंदे के अवतार में यहां होते सामने। उससे पहले JDU ने पांसा पलट दिया। लंबे समय से ये सुगबुगाहट थी कि पटना में कुछ होने वाला है। नीतीश कुमार खफा हैं भाजपा से। क्यों खफा थे नीतीश कुमार भाजपा से? और क्यों, और अगर नीतीश कुमार खफा थे तो भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय नेतृत्व ने इस बात के प्रयास क्यों नहीं किए कि नीतीश कुमार की नाराजगी दूर हो सके? लालू और नीतीश की पार्टी 2024 के लोकसभा चुनाव में अगर एक साथ चुनाव में जाएंगी तो क्या तस्वीर बनेगी, कैसे भारतीय जनता पार्टी को नुकसान होगा, और नुकसान होगा तो कितना होगा? पहले 24 है, उसके बाद 25 आएगा, यानी पहले लोकसभा चुनाव है, उसके ठीक एक साल बाद बिहार में विधानसभा का चुनाव है। मोदी और शाह की जोड़ी के लिए ये घटनाक्रम एक चुनौती है। अब भाजपा इस घटनाक्रम का कैसे और कहां तक उत्तर दे पाएगी देखना होगा। लालू नीतीश की ये जोड़ी एक बार फिर बिहार में साथ दिख रही है और भारतीय जनता पार्टी अलग। क्या अब यहाँ से भारतीय जनता पार्टी बिहार में एकला चलो रे के रास्ते पर चल निकलेगी?